नमस्कार, जय हिंद साथियों। जैसा कि कल की क्लास में मैंने आपको बोला था कि आज जो है हम इंडियन आर्मी का ओरिजिनल ओल्ड पेपर का पूरा सॉल्यूशन करेंगे, जिसके अंदर आपके क्वेश्चन रहेंगे। मैं बता देती हूँ, पंद्रह क्वेश्चन तो जीके के, पंद्रह क्वेश्चन आपके इसमें रहेंगे जीएस के, और पंद्रह क्वेश्चन मैथ्स के रहेंगे, और पाँच क्वेश्चन इसमें आएंगे रीजनिंग की। रीजनिंग के जो क्वेश्चंस हैं ये ओल्ड पेपर है चूँकि, तो आपको थोड़ा आइडिया होगा कि पहले ज़्यादा मैथ्स के ही टाइप के क्वेश्चन आते थे, रीजनिंग के थोड़े से कम रहते थे, तो उस टाइप से इसमें जो है क्वेश्चंस हैं। तो ये ओरिजिनल पेपर हम करने वाले हैं और आपको क्या करना है, लाइव चैट बॉक्स में अपने आंसर्स देते जाना है। जो भी साथी नए हैं एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि आगे जो नोटिफिकेशंस आए वो आपको मिल जाए, और टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर लेना। ये पहला क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर आपके सामने दिख रहा है। इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम दोनों वाले विद्यार्थी जो हैं इसको सॉल्व कर सकते हैं आराम से। पहला क्वेश्चन आ चुका है आपके सामने, विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? देखो, जितने भी दिवस रहते हैं सभी को मैंने ट्रिक के साथ बहुत अच्छे से याद करवाया है बोर्ड पे, तो उस क्लास का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ज़रूर देखना। विश्व स्वास्थ्य दिवस जल्दी बताएं तो विश्व स्वास्थ्य दिवस जो है वो सात अप्रैल को मनाया जाता है। कब मनाते हैं? सात अप्रैल को। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। असहयोग आंदोलन किस वर्ष में गांधी जी द्वारा शुरू किया गया था? तो क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि असहयोग आंदोलन किसके द्वारा शुरू किया गया था, तो गांधी जी के द्वारा। कब किया गया था ये आपको बताना है, तो ये 1920 में शुरू किया गया था। कब किया गया था? 1920 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, कयक इनमें से किससे संबंधित है? कयक अपनी जो पहली वाली बुक थी, मतलब जो पुराना एडिशन था अपना 2020 वाला, उसमें ये पेपर डाल भी रखा था। अब नया जो पेपर है वो हमने डाला है और इस पेपर को हटा दिया गया है। तो ये पेपर मैं आपको यहाँ पे सोल्व करवा रही हूँ, ठीक है। तो कयक इनमें से किससे संबंधित है ये आपको बताना है। कयक जो है वो बोट यानी कि नाव से संबंधित होता है, ठीक है, नाव से। नेक्स्ट क्वेश्चन, नासिक किस नदी के तट तट पर स्थित है? नासिक, नासिक आपको बताना है। देखो, ऐसे शहर जो नदियों के तट पर स्थित हैं बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो जो अपनी फुल सिलेबस वाली ग्रीन बुक रहती है उसमें मैंने ये सारे शहर जो है वो लिखवा रखे हैं, तो आप लोग पढ़ भी लेना। अभी देखो इसके ऑप्शन हम कम देख पा रहे हैं तो मैं इसको थोड़ा छोटा कर देती हूँ, अब आप सारे ऑप्शंस जो हैं यहाँ पे देख पाएंगे। देखो, कृष्णा, नर्मदा, गोदावरी या इनमें से कोई नहीं।
ठीक है, तो इसका सही आंसर लग जाएगा नासिक जो है वो गोदावरी के तट पर है। कौन से पे? गोदावरी के तट पर है। तो सी ऑप्शन आपका राइट लग जाएगा। एक क्वेश्चन आप मुझे बताइए, कोलकाता जो है वो कौन सी नदी के किनारे है? ये क्वेश्चन भी बहुत बार आया हुआ है, तो जल्दी से कमेंट करके बताएं कि कोलकाता कौन सी नदी के किनारे है। तो कोलकाता हुगली नदी के किनारे है। कौन सी नदी? हुगली नदी के किनारे। ठीक है, पांचवा क्वेश्चन आपके सामने आ गया है, भारत का एकमात्र जल प्रशिक्षण जहाज कौन सा है? जल प्रशिक्षण जहाज आपको बताना है। तो I N S Tarangini जो है वो जल प्रशिक्षण जहाज है भारत का, I N S Tarangini. ठीक है, ए ऑप्शन राइट लग जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुनिया की सबसे लंबी नदी Amazon कहाँ बहती है? देखो वैसे तो नील नदी जो है वो दुनिया की सबसे लंबी नदी है, लेकिन यहाँ पर हम किसकी बात कर रहे हैं? Amazon की। ठीक है, तो प्रश्न में क्या है, Amazon नदी जो है वो कहाँ पर बहती है, ये आपको बताना है सिक्स्थ क्वेश्चन में। तो ये साउथ अमेरिका में बहती है, दक्षिणी अमेरिका है, तो दक्षिणी अमेरिका की नदी है ये। तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका राइट लग जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम। कौन सा दस्तावेज भारत की आधिकारिक भाषाओं का विवरण रखता है? कौन सा दस्तावेज? भाषाएं, भाषाओं से संबंधित जो अनुसूची है उसको बार बार पूछा गया है, तो ये आप क्वेश्चन इम्पोर्टेंट लगा लें और इसको अच्छे से याद कर लें। तो ये आठवीं अनुसूची में रहता है, ठीक है, आठवीं में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, भारतीय सेना में कमानों की संख्या है। अब आप आर्मी में जाने वाले हैं तो ये तो आपको पता ही होगा सभी को, तो ये क्वेश्चन सबका राइट होना चाहिए। तो सात कमान है इसमें, कितनी है? सात कमान है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। कितने क्वेश्चन हो गए हमारे? नौ क्वेश्चन हो चुके हैं। दसवां क्वेश्चन यहाँ पे आपके सामने मैं जूम कर देती हूँ। दसवां क्वेश्चन आप देख पा रहे हैं, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? जिम कार्बेट, ये क्वेश्चन भी बार बार रिपीट हुआ है, तो ये उत्तराखंड में है। कहाँ पे है? उत्तराखंड में है। ये ट्रेड्समैन वाले एग्जाम में भी आया था और ये जीडी के एग्जाम में भी तीन बार पूछा जा चुका है, तो उत्तराखंड इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सऊदी अरब की मुद्रा है। देखो मुद्रा, पुरस्कार, दिवस, इनसे क्वेश्चन बार बार आते हैं, तो ऐसे टॉपिक जिनसे क्वेश्चन बनते ही बनते हैं वो आपको अच्छे से एकदम रटे हुए होने चाहिए। सऊदी अरब की मुद्रा आपको बतानी है, रियाल है। क्या है? रियाल। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह, स्वतंत्र भारत की पहली महिला गवर्नर, स्वतंत्र भारत की आपको बताना है। बारहवां क्वेश्चन आपके सामने है, तो सरोजिनी नायडू जी, सरोजिनी नायडू।
मैंने ये आपको पहले भी बता चुकी हूँ इस बारे में। आप बताएंगे कि ये कौन से राज्य की महिला गवर्नर रही है, बताएं कौन से राज्य, कमेंट बॉक्स में आंसर देना है आपको, ठीक है। चलिए तेरहवां क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। गाइड पुस्तक के लेखक कौन हैं? गाइड पुस्तक के लेखक, देखो जो पुस्तक चर्चा का विषय रहती है करंट में वो तो आपको याद रखनी ही है, और जो पहले एग्जाम्स में पूछी जा चुकी है वो भी याद रखनी है। तो गाइड पुस्तक को कई बार पूछा जा चुका है, किसकी रचना है ये, कौन है इसके लेखक, इसके बारे में आपको बताना है। तो आर के नारायण की पुस्तक है ये, आर के नारायण की। बी ऑप्शन आपका राइट लग जाएगा, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा अपने साथियों को क्लास को शेयर किया करें ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले, हम भी हमारी आर्मी जो है उसको और बढ़ाएं। अभी आपको पता है पच्चीस हज़ार से ऊपर अपना जो परिवार है वो हो चुका है और उसको और आगे ले जाना है, वो सब आपके हाथ में है। तो जितना हो सके साथियों शेयर करें। अब फोर्टीन्थ क्वेश्चन आपके सामने है, सशस्त्र बल के सर्वोच्च कमांडर हैं। सशस्त्र बल के सर्वोच्च कमांडर आपको बताना है। तो आपको पता है हमारे देश के जो प्रेसिडेंट होते हैं, जो राष्ट्रपति होते हैं, उनको सभी सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर जो है वो माना जाता है, ठीक है। तो राष्ट्रपति। पंद्रहवां क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। देखो जितने भी युद्ध हैं, जितने भी लड़ाई लड़ी गई है, जो इम्पोर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से, वो सारा एक ही पेज में मैंने अपनी जो ग्रीन वाली Full Syllabus Book है उसमें करवाया हुआ है। एक पेज रटना है, रोज़ तीन चार बार, तीन चार दिन तक उसको याद करो, सुबह उठते ही पढ़ो, आराम से याद हो जाएगी। ऐसे याद नहीं होती तो लिख के याद करो, आराम से याद हो जाएगी, ठीक है। तो पानीपत की पहली लड़ाई किनके बीच लड़ी गई थी? पानीपत की पहली लड़ाई की बात कर रहा है ये। तो जो पहली लड़ाई थी वो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच लड़ी गई थी, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच। मैंने ये पहले भी करवाया हुआ है, आपको ये बताना है कमेंट बॉक्स में कि इसमें विजय किसकी हुई थी। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। और मैं जा रही हूँ अब सोलहवें क्वेश्चन पर। सोलहवां क्वेश्चन यहाँ आप अपने सामने देख पा रहे हो। जीके के पंद्रह क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं और अब पंद्रह क्वेश्चन नेक्स्ट हमारे साइंस के हैं, उसके बाद मैथ्स रहेगी आपकी। अब सोलहवां क्वेश्चन साइंस का आपके सामने है, बायोलॉजी पार्ट का है ये। मलेरिया किसके कारण होता है? मलेरिया, अब बहुत बच्चे कह देंगे मच्छर के कारण, पर ऑप्शन तो देखेंगे मच्छर के कारण होता है, सही बात है, लेकिन वो मच्छर ऐसा क्या देके जाता है हमको कि उससे हमें मलेरिया हो जाता है। तो जो प्रोटोजोआ है, क्या जो प्रोटोजोआ है उसके कारण जो है मलेरिया रोग होता है। जो मच्छर है उसकी लार में कुछ इस तरह का ये होता है प्रोटोजोआ कि वो हमारे शरीर को ख़राब कर देता है और उसके अंदर मलेरिया नामक जो बीमारी है वो उत्पन्न हो जाती है। ये बायोलॉजी वाले पार्ट में आपको अच्छे से पढ़ाया जाएगा, तो टॉपिक वाइज क्लासेस आप ज़रूर लें, ठीक है। टाइमिंग आपको स्टार्टिंग में मैंने दिया हुआ है। अब प्रोटोजोआ यहाँ पे आपने अपना राइट आंसर लगा लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
बांझ विरोधी विटामिन का नाम बताइए। बांझ विरोधी विटामिन, तो विटामिन ई जो होता है, आपको पता होगा विटामिन ई की कमी अगर आपके शरीर में हो जाए तो वहाँ पे जो बांझता होती है वो उत्पन्न हो सकती है, तो विटामिन ई यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहे हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह। कार्य बल और विस्थापन के बीच संबंध बताइए। कार्य बल और विस्थापन, देखो आपको पता है कार्य का सूत्र क्या होता है। कार्य का सूत्र होता है बल गुणा में विस्थापन। कार्य का सूत्र क्या होता है? बल गुणा में विस्थापन। तो यहाँ पे W का मतलब वर्क यानी कार्य, F फॉर फोर्स और S का मतलब यहाँ डिस्प्लेसमेंट होगा। या D भी कई बार ऐसे आता है कि इसको D भी कह देते हैं, तो कंफ्यूज नहीं होना है। W is equal to F into D भी आपको दिया जा सकता है। ठीक है, तो इसमें भी आप कंफ्यूजन ना रखें कोई, तो यहाँ पे A आपका राइट आंसर लग जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं, क्वेश्चन नंबर उन्नीस। उन्नीस को देख पा रहे हैं आप क्वेश्चन नंबर को। चलो, कौन सा रसायन पौधों से प्राप्त होता है? कौन सा रसायन पौधों से प्राप्त होता है? ऑप्शंस आपके सामने है सारा। ये इंसुलिन तो आपने सुना ही होगा, जो डायबिटीज़ के पेशेंट रहते हैं उनके लिए ये दवाई रहती है। और हमें यहाँ पे पूछा गया है रसायन पौधों से प्राप्त होता है, तो कुनेन जो रसायन होता है वो पौधों से प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, सिस्मोग्राफ से क्या मापा जाता है? यंत्र आविष्कार, उनके आविष्कारक के बारे में मैंने ट्रिक के साथ समझाया हुआ है, बोर्ड पे क्लास लगी थी, उसका लिंक भी सर डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, तो आप वहाँ से ज़रूर पढ़ना, एक बार क्लास ज़रूर लें, टॉपिक वाइज क्लासेस लिया करें ताकि कॉन्सेप्ट्स क्लियर हों आपके। सिस्मोग्राफ में क्या मापा जाता है जल्दी बताएं। तो भूकंप को मापते हैं, भूकंप को। अब एक आप मुझे बताएं कि ऐसा कौन सा स्केल होता है या ऐसा कौन सा पैमाना होता है जिस पे भूकंप की तीव्रता को मापा जाता है, बताएं जल्दी से, कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। तो वो रिएक्टर स्केल होता है। कौन सा? रिएक्टर स्केल। ठीक है, रिएक्टर ऐसे लिख सकते हैं, एक मिनट के, रिएक्टर स्केल, समझ गए। और जब आपको यंत्र पूछा जाए तो आप बताएंगे सिस्मोग्राफ। ठीक है, कि सिस्मोग्राफ में मापा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इक्कीस नंबर क्वेश्चन आपके सामने आ गया है, कौन सी गैस सोडा को तैयार करने में इस्तेमाल की जाती है? कौन सी गैस, ये आपको बताना है। ऑप्शंस आपके सामने सारे दिए हुए हैं। तो आपको पता है कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है वो सोडा को तैयार करने में काम में ली जाती है, जैसे कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह होती है, कोको कोला या कोई और भी पेप्सी मान सकते हैं, तो इसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस यूज़ में ली जाती है। अब बाईसवां क्वेश्चन आपके सामने आ गया है, इसको मैं जूम कर देती हूँ ताकि आपको आराम से दिखे। ये इनमें से कौन सा एक अदिश मात्रा है? अदिश और सदिश दो चीज़ें होती है आपके पास। ठीक है, देखो सदिश क्या होता है पहले ये पढ़ेंगे। तो सदिश में क्या होता है, जो परिमाण होता है, क्या परिमाण, यानी कि रिजल्ट, और साथ में दिशा यानी डायरेक्शन, दोनों चीज़ें आवश्यक होती हैं। किसमें? सदिश में। और अदिश में क्या होता है? केवल परिमाण। केवल क्या? केवल परिमाण। इसमें दिशा का ज्ञान होना आवश्यक नहीं होता है, ठीक है। ये इनमें अंतर रहता है। ये टॉपिक भी करवाया हुआ है आपका साइंस वाली क्लास में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि अदिश मात्रा कौन सी है। ऑप्शंस आपके सामने सारे दिए हुए हैं, तो जल्दी से कमेंट करके बता दें। तो देखो, जो गति होती है, जो गति होती है, एक मिनट हाइलाइटर यूज़ करती हूँ मैं। जो गति होती है वो एक अदिश राशि होती है, ठीक है, स्केलर क्वांटिटी, इंग्लिश में इसको क्या कहते हैं? स्केलर। और सदिश को हम क्या कहते हैं? वेक्टर कहते हैं। तो गति जो होती है वो अदिश राशि होती है, इसमें केवल परिमाण पर ध्यान दिया जाता है, इसकी जो दिशा होती है, दिशा का ज्ञान होना आवश्यक नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम, क्वेश्चन नंबर तेईस। तेईसवां क्वेश्चन आपके सामने है, हीमोग्लोबिन का मुख्य घटक है। हीमोग्लोबिन का मुख्य घटक कौन सा है? प्रोटीन, लोहा, मोटापा, विटामिन। तो लोहा है, साफ साफ दिख रहा है, ये तो कई बार आ गया पहले भी, लोहा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हीमोग्लोबिन जो है हमारे खून में पाया जाता है, ठीक है, रक्त में। नेक्स्ट क्वेश्चन चौबीस नंबर, एक जीव की संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई को क्या कहा जाता है? जैसे आप केमिस्ट्री में पढ़ते हो कि जो पदार्थ होता है उसका सबसे छोटा मूलभूत कण जो होता है वो होता है परमाणु। प्रत्येक पदार्थ जो है वो परमाणु से मिलकर बना होता है। ऐसे ही जब हम बायोलॉजी में बात करें तो प्रत्येक जो जो शरीर होता है, जो सजीव को सजीव होता है कोई भी, चाहे वो पेड़ पौधा हो, चाहे वो मनुष्य हो या कोई भी जीव जंतु हो, कितना भी छोटा है कितना भी बड़ा, उसके शरीर में क्या होती है? कोशिका होती है। कोशिका यानी कि सेल होती है, वो सबसे छोटा पार्ट होता है और वह एक संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई है उसके पूरे शरीर की, ठीक है। तो छोटी छोटी कोशिकाओं से मिलकर ही बड़ा शरीर का, पूरे शरीर का निर्माण होता है। तो यहाँ पे कोशिका आपका राइट आंसर लग जाएगा, ठीक है, जिसको हम सेल कहते हैं। एक आप मुझे बताएंगे कि कोशिका की खोज किसने की? कोशिका की खोज, ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, एक बार साइज कम करते हैं इसकी। कोशिका की खोज किसने की? तो कोशिका की खोज के बारे में बात करें तो ये रॉबर्ट हुक ने की। किसने की? रॉबर्ट हुक ने, ठीक है। अब एक और बताएं कि कोशिका का शक्ति गृह किसे कहते हैं? कोशिका का शक्ति गृह यानी कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है? कोशिका का पावर हाउस जो है माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। ये क्वेश्चन भी बहुत बार आर्मी के एग्जाम में आ चुका है, माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, दिख रहा है सभी को।
समझ जाएंगे सभी। माइटोकॉन्ड्रिया जो है कोशिका का शक्ति गृह कहलाता है। इसकी खोज जो है सेल की, सेल की खोज की है रॉबर्ट हुक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। मानव शरीर में रक्त किसमें शुद्ध होता है? मानव शरीर में रक्त किसमें शुद्ध होता है? देखो हृदय जो रहता है उसका पंपिंग का काम रहता है, पूरे शरीर से खून लाना और ले जाना, ये काम रहता है हृदय का। लेकिन जब हम डायरेक्ट बात करें कि जो रक्त है वो किस में शुद्ध होता है, तो रक्त गुर्दे में शुद्ध होता है, यानी कि आपकी जो किडनी है, किडनी में रक्त शुद्ध होता है। बड़े-बड़े टीचर भी कई बार जो है ये क्वेश्चन गलत करवा देते हैं जल्दीबाजी में, तो इसको ध्यान रखेंगे आप, हार्ट नहीं करेंगे। देखो पहला ऑप्शन हार्ट दे रखा है, ठीक है, तो हार्ट से नहीं सोचना है, दिमाग से सोचना है, दिमाग से सोच के करो। तो किस में शुद्ध होता है? किडनी में शुद्ध होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। किन गैसों की उपस्थिति के कारण अम्ल वर्षा होती है? अम्लीय वर्षा। देखो सारे ही क्वेश्चन इतने रिपीट हुए हुए हैं एग्जाम में, इतने आसान रहते हैं। तो ये आपका ओल्ड पेपर हम कर रहे हैं, ओरिजिनल पेपर है ये, आर्मी में आया हुआ। अब जो है लेवल थोड़ा बढ़ता भी जा रहा है, लेकिन इन क्वेश्चंस को भी हम कवर करके चलेंगे क्योंकि इनकी भी पूछे जाने की पूरी संभावनाएं हैं। अभी जस्ट एग्ज़ाम होने वाला है 27 जून को, तो साथियों टाइम कम बचा है, जल्दी जल्दी तैयारी करते जाएं। छब्बीसवां क्वेश्चन आपके सामने है, अम्लीय वर्षा आपको बताना है। तो NO2 और SO2 जो गैसें होती है, इन ये जब पानी में मिल जाती है वर्षा के समय तो ये अम्लीय वर्षा कहलाती है, ठीक है। यहाँ पे छब्बीसवां क्वेश्चन आपके सामने हो चुका है आपका कंप्लीट, और हम आ गए हैं अब क्वेश्चन नंबर 27 पर। विद्युत प्रवाह किससे नापा जाता है या मापा जाता है? विद्युत प्रवाह का मेजरमेंट जो है वो कौन से जो यंत्र है उसके द्वारा किया जाता है, ये आपको बताना है। सारे ऑप्शन आपके सामने हैं। तो अमीटर, विद्युत धारा वाली क्लास लगी थी तो मैंने अच्छे से बताया था विद्युत धारा जो है वो एक अदिश राशि है, हालांकि इसमें परिमाण और दिशा दोनों होते हैं, लेकिन ये एक अपवाद है। अपवाद क्यों है? क्योंकि ये जो सदिश नियम होते हैं बीजगणित के, उनका पालन नहीं करती। ये बड़ी क्लासेस में आता है, 11वीं क्लास में दिया हुआ है पूरा मैटर अच्छे से, और 10वीं लेवल पे भी अगर हम थोड़ा हाई लेवल पे पढ़ते हैं तो हमने पढ़ा है कि इलेक्ट्रिक करंट जो है वो एक अदिश राशि है, एक स्केलर क्वांटिटी है, क्योंकि इसमें जो बीजगणित के सदिशीय नियम हैं उनका पालन नहीं होता है। तो यहाँ पे एक आप ये क्वेश्चन भी याद रख लें कि जो विद्युत धारा है, इलेक्ट्रिक करंट है, वो कैसी राशि है? तो वो अदिश राशि है। कैसी राशि है? अदिश राशि है, ठीक है। और किसमें मापते हैं इसको? अमीटर में नापा जाता है, ठीक है। एम्पियर, एम्पियर होता है इसकी इकाई, ठीक है, एम्पियर। चलो ये क्वेश्चन आपके हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा आ गया आपका? प्राथमिक रंग बताने हैं आपको, प्राइमरी कलर्स, ये तो बता ही सकते हो, थर्ड क्लास से आने स्टार्ट हो जाते हैं प्राइमरी कलर्स के बारे में थर्ड क्लास से। जब ड्राइंग का पीरियड रहता है तो उसमें आपको प्राथमिक कलर, फिर उसमें द्वितीयक रंग और ये सब टीचर सिखाता है, तो ये क्वेश्चन तो राइट होना ही चाहिए। तो जल्दी से बताएं प्राथमिक रंग कौन से हैं, तो साफ साफ दिख रहा है आपको, लाल, नीला और हरा, पहला ही उत्तर है, ऑप्शन जो है राइट हो जाएगा, लाल, नीला और हरा प्राथमिक रंग, प्राइमरी कलर्स हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा अंग कोशिका का विद्युत गृह कहलाता है? विद्युत गृह, पावर हाउस, अभी अभी तो मैंने बताया था, ऊपर बताया ही है, तो ये क्वेश्चन तो सभी का राइट होना चाहिए। माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं, किसको कहते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया को, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीस, निम्न में से कौन मानव शरीर के समन्वय गतिविधियों को नियंत्रित करता है, कंट्रोल करता है उनको, ह्यूमन बॉडी की जो रहती हैं गतिविधियां उनको नियंत्रित करता है, कौन करता है ये आपको बताना है। साइंस का क्वेश्चन है, बायोलॉजी वाले पार्ट का। तो हॉर्मोन्स जो होते हैं, हॉर्मोन्स जो होते हैं वो जितनी भी गतिविधियां रहती हैं उनको नियंत्रित करते हैं, ठीक है। तभी तो बोलते हैं किसी हार्मोन की अधिकता से या उसकी कमी आने से शरीर में जो है कोई रोग उत्पन्न हो गया या शरीर में किसी प्रकार की जो खराबी आ गई, ठीक है, तो हार्मोन इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, हवा में कितने प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड है? देखो कल मैंने नाइट्रोजन और ऑक्सीजन का करवाया था आपको, आज क्या आ गया यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड, तो मतलब क्या समझे आप, ऐसे क्वेश्चन जो रहते हैं वो इम्पोर्टेंट रहते हैं, तो जितने जो भी परसेंट है वो आप एक तो कमेंट करके बताएं। कल मैंने आपको बताया था कल की पेपर में ऑक्सीजन और जो है नाइट्रोजन कितने प्रतिशत है वायुमंडल में, अभी बताएंगे आप कमेंट करके। और ये जो क्वेश्चन रहता है इसमें आपको किसका पूछा है, कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू का पूछा है, तो सी ओ टू का जल्दी से बता देंगे। तो ये ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो चार परसेंट रहती है, बहुत ही कम परसेंट है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो चार परसेंट, फिर भी इतनी हानिकारक होती है, देख लो। तो ये कौन सा क्वेश्चन हो चुका है आपका, थर्टी वन नंबर क्वेश्चन हो गया है, थर्टी टू क्वेश्चन में हम आ गए हैं। एक बार मैं जल्दी से आपको ये दिखा देती हूँ, ये टाइम टेबल रहता है अभी हमारा, इस टाइम टेबल के अकॉर्डिंग अभी क्लासेस चल रही है वर्तमान में, तो इस हिसाब से आप क्लासेस ले सकते हैं आर्मी की। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, मनुष्य में गुणसूत्रों की यानी क्रोमोसोम्स जो होते हैं उनकी संख्या कितनी है, ये आपको बताना है। क्रोमोसोम की कितनी संख्या है मनुष्य में, ठीक है, ये आपको पता है पेयर्स में रहते हैं, जोड़े में रहते हैं, तो टोटल कितने होते हैं, छियालीस होते हैं। और जोड़े अगर पूछे जाएं कितने जोड़े होते हैं तो ट्वेंटी थ्री हो जाएंगे, ठीक है। तो छियालीस गुणसूत्र मनुष्य में पाए जाते हैं। गुणसूत्रों की अधिकता या कमी से या रिपीट होने से अलग प्रकार की बीमारियां हो जाती हैं, वो टॉपिक वाइज क्लासेस में हम क्लियर कर लेंगे पूरा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्यों में मांसपेशियों की संख्या कितनी है? मांसपेशियों की संख्या आपको बतानी है, तो सिक्स थ्री नाइन, छः सौ उनचालीस मांसपेशियां मनुष्य के शरीर में होती हैं, ठीक है। तीन सौ उनचालीस, सॉरी छः सौ उनचालीस, सिक्स थ्री नाइन। किडनी की मौलिक इकाई क्या कहलाती है? किडनी की मौलिक इकाई, ठीक है, किडनी की मौलिक इकाई क्या कहलाती है? कल लगभग ऐसा सा ही क्वेश्चन एक रहा था हमारा, किया भी था। तंत्रिका तंत्र की, हाँ कल वाले पेपर में था, तंत्रिका तंत्र की इकाई क्या कहलाती है? तो तंत्रिका तंत्र की जो इकाई थी वो थी न्यूरॉन। क्या थी? न्यूरॉन। और यहाँ पे क्वेश्चन है किडनी की मौलिक इकाई पूछा है तो वो हो जाएगी नेफ्रॉन। इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पर जो आपको दिया है न्यूरॉन, ये किसकी इकाई है? तंत्रिका तंत्र की इकाई है साथियों ये, ठीक है, तंत्रिका तंत्र की। ये कल आ चुका है, कल वाले पेपर में करवा दिया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब रेगुलर क्लास लिया करो क्योंकि अब कई बार होता है कि सब बताया जा चुका होता है और हम जल्दी जल्दी आगे चलते जाते हैं, और जो स्टूडेंट ऐसे रहते हैं जिन्होंने पहले वाली क्लासेस नहीं ली रहती और तो उनको फिर दिक्कत होती है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कौन सा जीवाणु दूध को दही में परिवर्तित करता है? दूध को दही में परिवर्तित करता है, एक जीवाणु होता है जो दूध में रहता है, उसका नाम आपको बताना है, नाम बताना है, क्या नाम होगा? तो ये लैक्टोबेसिलस होगा, ठीक है, लैक्टोबेसिलस, ठीक है, सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा, लैक्टोबेसिलस। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पैंतीस क्वेश्चन तक कंप्लीट हो गए हैं, मतलब हमारी जीके और साइंस का पोर्शन कंप्लीट हो चुका है और अब आपके सामने यहाँ पर आ चुका है आपका साइंस का पोर्शन, ये मैथ्स का पोर्शन, ठीक है। क्वेश्चन छत्तीस से आपको पता है मैथ्स के क्वेश्चन आते हैं, तो अब आपको मैथ्स का क्वेश्चन करना है। क्या क्वेश्चन है? हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम वाले स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पे अच्छे से समझाया हुआ है ताकि आप आराम से समझ पाएँ इसको। तो ये मैथ का क्वेश्चन यहाँ पे आपके सामने अब आ चुका है, ठीक है। छत्तीसवां क्वेश्चन है, पूरे जो मॉडल पेपर है उसका। देखो इसमें आपको क्या करना है, इंग्लिश और हिंदी दोनों में दिया हुआ है तो आप समझेंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर देखो बारह और तीस का, एक मिनट पेन लेती हूँ मैं, बारह और तीस का आपको क्या निकालना है, तृतीयानुपाती निकालना है। और उसके बाद में नौ और पच्चीस का क्या निकालना है, मध्यानुपाती निकालना है। फिर दो, जो भी दोनों के उत्तर आए उन दोनों का आपको रेशो यानी कि अनुपात ज्ञात करना है। तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए, देखो एक ही क्वेश्चन में कितनी सारी चीज़ें पूछ ली, आपको अनुपात निकालना भी आ जाएगा, आपको तृतीयानुपाती निकालना भी आ जाएगा और आपको मध्यानुपाती निकालना भी आ जाएगा। दो ही मिनट लगेंगे आपको, एकदम मैं इजी तरीके से सोल्व करवाऊंगी। जो भी साथियों को पहले से मैथ आती है, अगर उनको लगे कि हम बोर हो रहे हैं तो वो थोड़ा स्पीड को बढ़ा लेना, ठीक है। बाकी हम करते हैं इसको। तो यहाँ पे देखो पहले हम बारह और तीस का तृतीयानुपाती निकालेंगे। बारह और तीस का सबको दिख रहा है ना, बारह और तीस का तृतीयानुपाती निकालेंगे।
ठीक है। तो 12 और 30 का तृतीय अनुपाती कैसे निकालना है? देखो बहुत सारे टीचर होते हैं वो बहुत सारे फॉर्मूलाज याद करवा देते हैं और फिर एग्जाम टाइम में स्टूडेंट को उनमें से एक भी याद नहीं रहता, क्योंकि इतना सारा खिचड़ी बन जाता है एकदम दिमाग में। तो हमको खिचड़ी नहीं बनाना है, हमको पेपर क्वालिफाई करना है, सिलेक्शन लेना है। तो हम क्या करेंगे, बेसिक से अच्छे से पढ़ेंगे। देखो जब भी तृतीय अनुपाती पूछे कुछ नहीं करना, समा अनुपात समानुपात का क्वेश्चन है तो आपको पता ही लग गया है। तो बारह अनुपात तीस है तो बारह अनुपात तीस लिखें, समानुपाती का निशान लगाएं सीधा। अब तीस को क्या कर दे, रिपीट कर दे। तीस तृतीय अनुपाती लिखा है ना, तो तीसरी जगह क्या कर दे, रिपीट कर दे। रिपीट कर दिया और लास्ट में जो रहता है वो क्या मान ले, एक्स मान ले, ठीक है। क्या किया, बारह तीस दिया था, बारह अनुपात तीस लिखा, तीस को वापस तीसरी जगह पे क्या कर दिया, रिपीट कर दिया। और लास्ट में जो बचा वो उसका मान हमें दिया हुआ नहीं होता तो हम क्या मान लेते हैं, उसको एक्स मान लेना। एक्स मान लिया। अब आपको पता है अनुपात समानुपात जब करते हैं तो पहली ही लाइन हम पढ़ते हैं कि बाह्य पदों का गुणनफल बराबर होता है आंतरिक पदों का गुणनफल। तो बाह्य पद कौन कौन से हैं, बारह और एक्स, तो बारह और एक्स का गुणनफल बराबर होगा आंतरिक पदों का गुणनफल, यानी कि तीस गुणा तीस के, ठीक है, इसके बराबर होगा। आपको तो एक्स का मान निकालना है, एक्स को अकेला कर लो, जिसका भी मान निकालना हो उसको अकेला कर लिया करो, ठीक है। अब यहाँ पे तीस गुणा तीस था, अब बारह यहाँ पे गुणा में है, यहाँ पे कहाँ चला जाएगा, भाग में। अब इसको हम आराम से काट लेंगे। काटो तो क्या, किससे काटोगे, इजीली काट लो। इजीली किससे काटोगे, तीन से काट लो, ठीक है। तीन से काटोगे तो तीन चौके बारह, और इसको काटोगे कितना आ जाएगा, ये दस आ जाएगा। अब इसको आप चाहो तो दो से काट लो, ठीक है। तो दो से काटोगे तो कितना आ जाएगा ये आपका, दो दूनी चार और दो को तीस से काटा पंद्रह आ जाएगा यहाँ पे। इसको काट लो पाँच से, कितना आ गया, ठीक है। अब पंद्रह पाँच से कितना होता है, पिछहत्तर। किसी भी तरह से काट लिया, जितना ईजी हो उतना काट लिया करो। अगर किसी को काटना नहीं आता हो तो एकदम ईजी काट के मैंने यहाँ पे बताया है, तो ऐसे काट लेना। तो x का मान कितना आ गया आपका यहाँ पे, पिचहत्तर, यानी पिचहत्तर आपका तृतीय अनुपाती आ गया बारह और तीस का। अब दूसरा आपको इसमें क्या दिया हुआ है यहाँ पे, नौ और पच्चीस का मध्यानुपाती निकालो। तो नौ और पच्चीस का मध्यानुपाती निकालेंगे, ठीक है। नौ और पच्चीस का मध्यानुपाती, इतना इजी मैं बता रही हूँ, इतना इजी कोई नहीं बताएगा, ठीक है। मध्यानुपाती हम निकाल रहे हैं, ठीक है। नौ और पच्चीस का मध्यानुपाती कैसे निकालना होता है आपको, मध्यानुपाती में क्या करो, नौ लिखो। अब मध्यानुपाती नाम से पता है, बीच वाले को क्या करो, दोनों को एक्स एक्स लिख दो, नहीं पता कितना है एक्स एक्स लिख दो, कुछ भी दिक्कत नहीं है। और लास्ट में क्या है, पच्चीस, ठीक है। नौ और पच्चीस इनके बीच में मध्यानुपाती है, तो मध्यानुपाती एक्स एक्स लिख दो, ठीक है। अब आपको वही बीच वाले पदों का गुणनफल बराबर होता है बाहर वाले पदों का गुणनफल। तो बीच वाले पद कौन कौन से हैं, एक्स और एक्स है, तो एक्स गुणा एक्स हो जाएगा।
बराबर हो जाएगा नौ गुणा पच्चीस, क्योंकि बाहर वाले पद है इनका हम गुणा कर दिए हैं। अब देखो मैं आपको रिकमेंड करती हूँ कि आप जो है इनको गुणा मत करो, क्योंकि इनकी स्क्वायर का आगे यहाँ पे स्क्वायर होगी और वो इधर जाके रूट बन जाएगी, तो इनका हम रूट ले लेंगे। एक्स को एक्स से करते हैं तो एक्स की स्क्वायर बन जाता है, और यहाँ पे हम इसको ऐसे ही पड़ा रहने देंगे, कुछ भी खिलवाड़ नहीं करेंगे इसके साथ। और अब जो यहाँ स्क्वायर रहती है वो यहाँ जाके क्या बन जाएगी, रूट बन जाएगी, ठीक है। अब हमें पता है नौ का रूट निकालना बहुत ही आसान होता है, कितना हो गया तीन, क्योंकि तीन को तीन से गुणा करते हैं नौ आता है, पाँच को पाँच से गुणा करते हैं तो पच्चीस आता है। तो ये हम रूट निकाल लिए यहाँ पे। एक्स का मान कितना आ जाएगा, तीन पाँच पंद्रह आ गया, ठीक है, कोई भी इशू नहीं हुआ, पंद्रह मान आ गया आराम से। अब आपको ये जो मान आया और ये जो मान आया, इन दोनों का अनुपात निकालना है, क्योंकि वही पर्सन में पूछा है आपसे। तो पिचहत्तर अनुपात पंद्रह, पंद्रह का पहाड़ा बोलो, पंद्रह पाँच पिचहत्तर और पंद्रह एकम पंद्रह, ये आपका राइट आंसर आ गया। अब ऑप्शन चेक करेंगे, ऑप्शन चेक करेंगे तो बी ऑप्शन में आपको मिल रहा है पाँच अनुपात एक, राइट हो गया ना, ठीक है। बीस तक पहाड़े याद होने ही चाहिए अगर आप आर्मी का पेपर देने जाते हो, ईजी हो जाएगा, मैथ करना क्या हो जाएगा, ईजी हो जाएगा। कौन सा क्वेश्चन है, छत्तीसवां क्वेश्चन कर लिया है। अब क्वेश्चन सैंतीस पे आएंगे। ये देखो यहाँ पे हम आ गए क्वेश्चन नंबर सैंतीस पे, ये दोनों लैंग्वेज में दिया है क्वेश्चन, ठीक है, आराम से कर पाएंगे तो करो। यदि छत्तीस पुरुष एक काम को पच्चीस घंटे में कर सकते हैं तो पंद्रह पुरुष एक काम को, इस काम को कितने घंटे में कर पाएंगे। देखो जाहिर सी बात है, ज़्यादा पुरुष होंगे, ज़्यादा लोग होंगे तो वो कम ही देर में काम कर लेंगे, और कम लोग होंगे तो उनको काम करने में देर क्या लगेगी, ज़्यादा लगेगी, ज़्यादा टाइम लगेगा। तो पहले जैसा जैसा क्वेश्चन में दिया है वैसा वैसा करते जाओ। सबसे इजी सब्जेक्ट होता है मैथ, जो बोले वो करते जाओ, उत्तर अपने आप आएगा। छत्तीस पुरुष हैं, छत्तीस पुरुष कितने घंटे में काम करते हैं, पच्चीस घंटे में काम करते हैं, ठीक है। जब भी ऐसा क्वेश्चन आए एक का निकाल लिया करो, ठीक है। तो एक पुरुष कितनी देर में काम करेगा, जाहिर सी बात है ज़्यादा घंटे लगेंगे उसको, तो पच्चीस तो पहले ही लग रहे थे, तो इतने छत्तीस से क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे, तो इतने सारे घंटे लग गए। अभी इसको गुणा मत करो, आगे इसके साथ जो भी करना है आगे करेंगे, यहाँ कोई खिलवाड़ नहीं करेंगे इससे। अब आपको निकालना है पंद्रह पुरुष का, कितने पुरुष का, पंद्रह पुरुष का। पंद्रह पुरुष का निकालेंगे, यहाँ पर एक ही पुरुष का निकाला हुआ था तो पन एक को ज़्यादा टाइम लग रहा था, अब पंद्रह का पूछा है तो पंद्रह को कम टाइम लगेगा, तो पंद्रह से हम क्या कर दिए, डिवाइड कर दिए। अब इनको आराम से काट लो, काट लो आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, कोई जल्दीबाजी नहीं है। पाँच से काटो, पाँच दिए पंद्रह और पाँच पाँच पच्चीस, यहाँ पाँच आया। अब इसको काट लिया, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, बारह गुणा पाँच कितना आ गया, बारह गुणा पाँच, बारह पाँचू कितना होता है निकाल लेंगे तो बारह पाँचू साठ, बारह पाँचू साठ, सात घंटे आ रहा है क्या? क्या है ये? घंटे है। साठ घंटे ऑप्शन में है क्या? एक बार चेक कर लेंगे तो बिल्कुल है, ए नंबर ऑप्शन में साठ घंटे दिया है, तो साठ घंटे में पंद्रह पुरुष उस काम को कर लेंगे। आपका राइट आंसर हो गया है, ठीक है, सबको समझ आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर अड़तीस। कौन सा? क्वेश्चन नंबर अड़तीस। पहले सात प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का औसत है। देखो वर्गों का जो औसत है प्राकृतिक संख्याओं का, प्रथम प्राकृतिक संख्याओं का, उसको निकालने के दो तरीके रहते हैं। एक तरीका तो रहता है एक की स्क्वायर करो, फिर दो की स्क्वायर करो, फिर तीन की स्क्वायर करो, उन सबको जोड़ो, उनका योग निकालो और फिर उनका औसत निकालो। इसमें तो भाई बहुत टाइम लग जाएगा और वहाँ पेपर में इतना समय होता नहीं है। तो क्या इसका एक आसान सा सूत्र बना दिया। क्या बना दिया? एक सूत्र बना दिया। किस चीज़ का सूत्र बनाए वो मैं आपको बताती हूँ। ये है योग का सूत्र। कौन, किसके योग का? तो प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं, प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का, प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों के योग का सूत्र है, वर्गों के योग का। ध्यान रखना है, मैंने यहाँ बोला है योग का सूत्र, ना कि औसत का। योग का सूत्र है, योग निकाल लेंगे, योग निकालने के बाद में औसत निकालना तो बाएं हाथ का खेल है, बच्चे भी निकाल देते हैं। तो वर्गों के योग का सूत्र है ये, ठीक है, दिख रहा है ना सबको। अब सूत्र क्या है? सूत्र ये है, मैं अभी आपको बताऊंगी क्या है। n into n plus one और गुणा में टू एन प्लस वन बटे छः, ये आपका सूत्र है प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग का। डायरेक्ट सूत्र भी कई बार पूछा गया है, बहुत पहले जब एग्जाम होते थे तब, अब तो लेवल थोड़ा हार्ड हो गया है तो डायरेक्ट क्वेश्चन देने लगे हैं, ठीक है। एन की जगह आपके पास मान कितना है? सात है, रख दो सात, कोई दिक्कत नहीं है। तो सात, यहाँ पे सात प्लस एक आ जाएगा, यहाँ पे दो गुणा सात प्लस एक, एक एक चीज़ करके दिखा रही हूँ, कोई नहीं दिखाएगा ऐसे, ठीक है। तो सात, सात और एक कितना हो गया? आठ, और ये कितना हो गया? सात दूनी चौदह और एक पंद्रह बटे छः, ठीक है। अब इसको आराम से काट लेंगे हम, काटेंगे तो हमारे पास क्या आएगा? अभी योग आएगा। क्या आएगा? अभी योग आएगा। और उसके बाद में हम क्या निकालेंगे? औसत। काट लो इसको, तीन से काट लो, तीन दूनी छः, तीन पंजे पंद्रह, इसको काट लो, दो एकम दो, दो चौके आठ, सात, इसको गुणा कर लो, पाँच चौके बीस, बीस को सात से गुणा करेंगे एक सौ चालीस। ये एक सौ चालीस क्या आया है आपके पास? योग आया है, ठीक है। आपको क्या निकालना है? औसत। औसत का सूत्र सभी को पता है, बचपन में हम नारे लगाते थे सूत्र के, राशियों का योग बटे राशियों की संख्या, राशियों का योग बटे राशियों की संख्या, इस तरह से टीचर नारे लगवाता था ना अपने को, तो याद करेंगे। आज देखो कितना काम आ रहा है वो, उस टाइम ही ध्यान से पढ़ लेते तो आज इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ती ना। तो योग कितना दिया है? एक सौ चालीस। संख्या कितनी है? सात है। सात को इससे डिवाइड कर दो, सात दूनी चौदह और जीरो, तो बीस क्या आ गया? औसत आ गया। बीस क्या आ गया? औसत आ गया। ऑप्शन में है कि एक बार चेक करो साथों, हाँ तो बी ऑप्शन है ना, बी में बीस आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। अब आपको सॉल्व करना है, ठीक है। इस तरह की गणितीय संक्रियाएं दी हुई होती है एग्जाम में, ऐसे क्वेश्चन बार बार आते हैं, इनको सॉल्व करना है। अब देखो इतनी बड़ी संख्या है, वहाँ पे एग्जाम में इतना टाइम नहीं होता कि आप तीन सौ तिरालीस को तीन सौ तिरालीस से गुणा करो, फिर तीन सौ तिरालीस से गुणा करो, फिर उसमें से घटाओ एक सौ तेरह को एक सौ तेरह से गुणा करके, फिर एक सौ तेरह से गुणा करके, और फिर उसमें भाग दो इतनी बड़ी सारी संख्या का। ऐसा नहीं करना होता है। कोई बड़ा वैज्ञानिक भी अगर आ जाए ना, आइंस्टाइन भी, तो अगर वो इस तरह से सॉल्व करेगा ना क्वेश्चन को, तो पूरे पेपर में एक ही क्वेश्चन सॉल्व होगा। तो ऐसे नहीं करना है, इसका एक सूत्र रहता है, छोटा सा दिमाग लगा के थोड़ी सी एक ट्रिक बना सकते हैं। क्या करो, सबसे पहले ये जो तीन सौ तिरालीस है ना, इस तीन सौ तिरालीस की जगह मानो ए, और एक सौ तेरह है ना, एक सौ तेरह की जगह क्या मानो बी। मान लिया, मेरे कहने पे आप लोग ये मान लो। अब देखो कितना इजी हो जाता है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ए ए ए, यहाँ पे क्या आ जाएगा बी बी बी, यहाँ पे क्या आएगा इसकी जगह तीन सौ तिरालीस की जगह ए, यहाँ पे ए, यहाँ पे ए, यहाँ पे बी बी बी। ये मैं इतना समझा रही हूँ ना तब टाइम लगेगा, लेकिन आप खुद से करोगे ना ये क्वेश्चन समझने के बाद में आप सेकंडों में निकाल लोगे, एक मिनट भी पूरा नहीं लगेगा। तो ए ए और ए कितना हो गया, ए की क्यूब, ठीक है, तीन बार है ना तो ए की cube minus B B B, तीन बार है तो बी की क्या हो गई क्यूब, बटे में क्या है ए ए दो बार है गुणा में है तो ए की स्क्वायर। अब क्या है आगे प्लस है ना तो यहाँ पे प्लस लिख लो, ए गुणा बी, ए गुणा बी क्या होता है ए बी होता है, हो गया। आगे क्या है यहाँ पे प्लस है तो प्लस का प्लस लिख लो, बी गुणा बी, बी गुणा बी क्या होता है बी की स्क्वायर, ठीक है, ये आपके पास आ गया। अब क्या करो, अब एक सूत्र पढ़ा होगा आठवीं क्लास में, कौन सा सूत्र था, ए की क्यूब माइनस बी की क्यूब का। क्या सूत्र था, ये सूत्र था, मैं आपको लिख देती हूँ अगर नहीं याद हो तो, ए माइनस बी और ब्रैकेट में आ जाएगा ए की square plus A B plus B की स्क्वायर। ये सूत्र था आठवीं क्लास में। कौन से क्लास में, आठवीं क्लास में। नहीं पता तो आठवीं क्लास की किताब लेके छोटे बहन भाई की वहाँ से पढ़ लेना, और नहीं पढ़ो तो अब मैंने यहाँ लिख दिया है, इसको दिमाग में फिट कर लेना, ठीक है। कॉपी पेन लेके पढ़ा करो जब भी मैथ की क्लास लो, ऐसे ही नहीं तुक्के नहीं मारना, ठीक है। तो ये यहाँ पे आपके पास आ गया। अब देखो ये चीज़ सारी और ये वाली सारी चीज़ सेम है या नहीं, सेम दिख रही है, हाँ सबको दिख रही है, बच्चे को भी दिख जाएगी। तो यहाँ पे ये पूरा एक दूसरे से क्या हो गया, बट्टे में है तो कट गया, कट गया, क्या बचा, आ, क्या यहाँ लिख देती हूँ, चलो क्या बचा, ए माइनस बी बचा। क्या बचा? ए माइनस बी। यानी कि आपको इतने बड़े सवाल में इतनी राम कहानी दे रखे, करना कुछ नहीं था, ए में से बी घटा देना था। ए किसको मान रखा है आपने? तीन सौ तियालीस को। बी किसको मान रखा है? एक सौ तेरह को। तो तीन सौ तियालीस में से एक सौ तेरह घटा दो, कितना आ जाएगा? दो सौ तीस। कितना आ जाएगा? दो सौ तीस। तो ये आपका उत्तर आ गया। इतनी बड़ी राम कहानी करनी ही नहीं थी आपको, डायरेक्ट डायरेक्ट तीर मारो और उत्तर निकालो, ठीक है। तो इस तरह का क्वेश्चन आए, ये सब प्रोसेस माइंड में ही हो जाती है एक्चुअल में। जब आप प्रैक्टिस करोगे तो ये सारी प्रोसेस क्या हो जाएगी? माइंड में हो जाएगी आपके, और माइंड में हो जाएगी तो आपको क्या करना है, आपको इसके अंदर डायरेक्ट आपका आंसर जो हो वो पुटअप कर देना है। तो ऑप्शन चेक करेंगे, एक बार ऑप्शन चेक कर लो, ऑप्शन में राइट आंसर है या नहीं। तो सी नंबर जो ऑप्शन है उसमें 230 राइट आंसर लग जाएगा आपका, ठीक है, C number option. Next question पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रहता है क्वेश्चन नंबर 40। क्वेश्चन नंबर 40 इंग्लिश हिंदी दोनों में दिया हुआ है, तो ये बेनिफिट है इसका। तो इसमें देखो क्या क्वेश्चन है, ये एक संख्या आपको यहाँ पे दी हुई है और इसमें आपको बताना है कि कौन सी सबसे छोटी संख्या जोड़ी जाए कि इसका योग एक पूर्ण वर्ग संख्या बन जाए, ठीक है। तो ये संख्या है, पहले इसका हम क्या करेंगे, वर्गमूल निकालेंगे। वर्गमूल निकाल के हम देखेंगे कि क्या कम ज़्यादा रहता है, ठीक है, तो हम इसके निर्णय तक पहुँच पाएंगे। तो सबसे पहले तो इसका वर्गमूल निकालने की हम ट्राई करते हैं। तो वर्गमूल निकालो इसका, यहाँ पे ये संख्या ऐसे लिख देते हैं, सेम टू सेम लिख दो, eight six eight zero six two one, six eight zero six two one, ये आपकी संख्या है यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, इसका वर्गमूल निकालना है। वर्गमूल निकालना हो जब सर ने भी करवाया हुआ है, सबसे पहले क्या करना होता है, लास्ट से दो दो के जोड़े बनाओ, इक्कीस का जोड़ा, फिर जीरो छः का जोड़ा, यहाँ पे छः और आठ का जोड़ा, दो दो के जोड़े बना लिए, बहुत अच्छी बात है। अब क्या करो कि यहाँ पे एक संख्या सोचो जिसको उसी से गुणा करें तो या तो अड़सठ आ जाए या अड़सठ से कम आ जाए। तो आपको पता है सात और सात को करोगे तो कम रहता है काफ़ी, और नौ और नौ को करोगे तो इक्यासी ऊपर हो जाता है, तो आठ आ रहा है। देखो आठ, आठ को आठ से गुणा करते हो तो कितना आएगा यहाँ पे, चौंसठ आ जाएगा। कितना आ जाएगा, चौंसठ आ जाएगा, ठीक है। अब क्या करना है आपको, इनको तो यहाँ पे जोड़ देना है और यहाँ पे इन दोनों को माइनस कर लेना है। अड़सठ में से चौंसठ आप माइनस करोगे कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। अब यहाँ पे आठ है, ठीक है, ये आठ आपने लिया था तो इसको यहाँ पे भी लिख देना है आपको, ये आपका उत्तर रहता है, ठीक है। अब आठ और आठ यहाँ पे क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा, कितना हो जाएगा, सोलह हो गया, ठीक है। अब क्या करो, यहाँ पे चार ही बचा है नीचे आपके, तो यहाँ पे ऊपर ये जोड़ा और उतार लो, जीरो सिक्स, पूरा जोड़ा उतारना है, ऐसा नहीं कि सिर्फ जीरो उतार लिया जैसे हम भाग देते थे, ऐसे नहीं करना, पूरा जोड़ा उतरेगा। तो यहाँ आपका पूरा संख्या क्या बन गया है, चार सौ छः, ठीक है। यहाँ पे आपके पास क्या है, सोलह है, सोलह के आगे आप ऐसी संख्या सोचो कि जो चार सौ छः से या तो छोटी रहे या चार सौ छः के बराबर रहे। तो बराबर तो कोई संख्या नहीं रह पाएगी, तो हम यहाँ सोचते हैं दो। क्या सोचते हैं? दो। जब एक सौ बासठ को हम दो से गुणा करते हैं तो कितना आता है? तीन सौ चौबीस। चेक कर लो एक बार, तीन सौ चौबीस ही आता है ना, एक सौ बासठ को दो से, हाँ तीन सौ चौबीस सही है, तीन सौ चौबीस ही आएगा। दो यहाँ पे भी हम लिख देंगे ऊपर, ठीक है। अब ये तो आपस में जुड़ जाते हैं, ये कितने हो जाएंगे? एक सौ चौंसठ हो जाएंगे। कितने हो जाएंगे? एक सौ चौंसठ हो जाएंगे, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इनको माइनस कर लेना है। इनको माइनस करोगे कितने आ जाएंगे ये? टू एट, हाँ तो एटी टू आ गए। अब टू और वन यानी किसका जोड़ा है वो उतार लो आप, आगे उतार लिया आपने। अब देखो यहाँ पे क्या संख्या है जो इसके पास आ जाए, एकदम पास आ जाए। तो देखो इसमें हम पाँच से करके देखते हैं, पाँच से जाएगा ना, पाँच, हाँ पाँच से, पाँच से हम इसको करके देखते हैं तो यहाँ पे इसको गुणा करना पड़ेगा, सोलह सौ पैंतालीस को पाँच से गुणा करना पड़ेगा। गुणा करो एक बार, पाँच दो दो आठ, पाँच दो दो आठ, हम सही है ना, हम्म, साथ साथ चेक करते जाना, ठीक है। तो ये मल्टीप्लाई किया हमने, इतना आ गया। अब देखो इन दोनों का अंतर देखो, अंतर कितना रहता है, ये तो है बयासी सौ पच्चीस और ये है बयासी सौ इक्कीस, तो अंतर कितना रहा? चार का, मतलब ये चार कम आ रहा है हमारा, मतलब चार और आता, चार और आता, चार और जोड़ देते, चार और जोड़ देते तो ये संख्या क्या बन जाती, इसका पूरा पूरा भाग विधि से ये चला जाता, इसके अंदर वर्गमूल हो जाता, तो चार और जोड़ते थे तो ये संख्या पूर्ण वर्ग बन जाती, ठीक है। तो यहाँ पे चार आपका उत्तर हो जाएगा। चार ऑप्शन में है क्या, एक बार चेक करेंगे तो ए ऑप्शन आपका राइट लग जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये कौन सा क्वेश्चन हो गया, क्वेश्चन नंबर चालीस हो गया ना आपका। अब क्वेश्चन नंबर इकतालीस आपका आ गया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, अभी इसको सेट कर देते हैं, रुको, ठीक है, सभी को दिख रहा है। चलिए देखो क्वेश्चन में आपको क्या पूछा है, दस वर्षों में ए की उम्र बी की उम्र की दस वर्ष पूर्व उम्र से दो गुनी होगी। अगर ए अभी बी से नौ वर्ष बड़ा है तो बी की वर्तमान उम्र क्या है, ये आपको बताना है। अब बहुत सारी इसने दाल सी पका दी, आपको दाल नहीं पकानी है, स्टेप बाय स्टेप करते जाना है, स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करो, ए की वर्तमान उम्र, ए की यहाँ लिखो, ए की वर्तमान उम्र, ठीक है, ए की वर्तमान उम्र को क्या मान लो, एक्स मान लो, और बी की, ये बी है, बी की वर्तमान उम्र बी की वर्तमान उम्र को क्या मान लो, वाई मान लो, मान लिया, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये क्या कह रहा है कि ए की उम्र दस वर्षों में ए की उम्र बी की दस वर्ष पूर्व उम्र से दो गुनी हो जाएगी, यानी कि दस वर्षों में, दस वर्षों में बोल रहा है, यानी कि दस वर्ष बाद। अब अगर कोई आदमी एक्स साल का है तो वो दस वर्ष बाद कितने का होगा, एक्स प्लस दस का। कितना हो जाएगा, एक्स प्लस दस का। अरे भाई अगर तुम आज बीस साल के हो, दस साल बाद कितने हो जाओगे, बीस प्लस दस तीस साल के हो जाओगे, जाहिर सी बात है। तो ए की वर्तमान उम्र कितनी है, एक्स है, तो दस साल बाद कितना हो जाएगा, एक्स प्लस दस का हो जाएगा। अब ये क्या कह रहा है कि जो बी की उम्र है वो दस वर्ष पूर्व की उम्र, बी की दस वर्ष पूर्व की उम्र से दो गुनी है ए वाली उम्र। तो दस वर्ष पूर्व करो, अगर आज ये वाई साल का है तो दस वर्ष पूर्व कितने का था, वाई माइनस दस का। मतलब मान लो आज तुम तीस साल के हो तो दस साल पहले कितने के होगे, दस घटाओगे ना, तीस में से दस घटाओगे तो कितना आ जाएगा, बीस आ जाएगा, ठीक है, वाई माइनस दस। और ये क्या कह रहा है, दो गुनी है, दो गुनी, तो किससे गुना कर दो, दो से। कोई नई चीज़ तो तुमने की नहीं, जो क्वेश्चन में बोला है वो ही काम तो तुमने किया है, ठीक है। तो ये समीकरण नंबर क्या बन गई तुम्हारी, एक बन गई। पहली बात जो बोली इसने वो तुमने पूरी कर दी इसकी डिमांड, ठीक है। दूसरी बात अब इसने क्या बोली कि अगर ए अभी बी से नौ वर्ष बड़ा है, ए अभी, अभी मतलब ए वर्तमान में, ए की वर्तमान उम्र क्या है, एक्स है, और ये किससे बड़ा है, बी से नौ वर्ष बड़ा है। बी की वर्तमान में कितनी है, वाई, और इससे कितने वर्ष बड़ा है, नौ वर्ष बड़ा है, मतलब वाई प्लस नौ है। ये आपकी दूसरी समीकरण होगी। दो समीकरण इसने खुद ने बताई है, हमने कुछ नहीं किया, जैसा इसने बोला है हमने सिर्फ वो ही किया है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो आपके पास x का मान कितना है, x का मान यहाँ से है ना y प्लस नौ, तो पहली समीकरण में x की जगह क्या रख दो, y प्लस नौ, x का मान रख देंगे यहाँ पे, तो x की जगह क्या रखेंगे, y प्लस नौ रख देंगे। पहले से क्या था वहाँ पे, दस था, ये दस है, पहले से वहाँ पे क्या था, दस था, बराबर दो वाई माइनस दस, ठीक है, रख दिया, मान ही रखा है, कुछ भी नहीं किया मैंने, मान रखा है। अब ये कितना हो गया, y प्लस उन्नीस हो गया, नौ और दस कितना हो गया, उन्नीस। इसको अंदर मल्टीप्लाई कर लो, अंदर अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो ये कितना हो जाएगा, दो वाई माइनस बीस, दो वाई माइनस बीस। अब देखो ये टू वाई को इधर ले आएंगे तो ये कितना हो जाएगा, वाई बचेगा माइनस का, एक मिनट, वाई बचेगा माइनस का और ये इधर जाएगा तो ये जुड़ जाएगा, इसमें कितना हो जाएगा थर्टी नाइन, माइनस से माइनस तो काट दोगे, वाई का मान कितना आ जाएगा थर्टी नाइन, वाई का मान कितना आ जाएगा थर्टी नाइन। अब वाई तुमने क्या मान रखा है, वाई तुमने माना है बी की वर्तमान उम्र, और क्वेश्चन में क्या पूछा है, वी की वर्तमान उम्र, तो बी की वर्तमान उम्र क्या आ गई थर्टी नाइन, थर्टी नाइन ऑप्शन में है क्या, बिल्कुल है, ये रहा थर्टी नाइन, सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। कुछ भी नहीं किया, जो क्वेश्चन वाले ने कहा है ना सिर्फ वो किया है, हमें तो कुछ भी नहीं करना पड़ा। ये समझाने में थोड़ा टाइम लगता है, आपको प्रैक्टिस हो जाएगी समझने के बाद में, तो आप एकदम ईजीली फटाफट कर दोगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू आपके सामने आ गया है साथियों, फोर्टी टू। देखो इसमें क्या है, ये रूट में दी हुई है संख्याएं और आपको बताना है सबसे बड़ी संख्या कौन सी है। देखो अगर रूट में नहीं समझ में आए तो तुम इसको ऐसे लिख सकते हो। देखो रूट जो होता है उसका मतलब घात बटे में ही होती है। देखो रूट दो को ऐसे लिख सकते हो ना, एक बटे दो, पहले की क्लासेस में मैंने बताया हुआ है। रूट तीन को क्या लिख सकते हो तुम, तीन की घात एक बटे तीन। रूट चार को तुम क्या लिख सकते हो, चार की घात एक बटे चार। देखो अब जो ये रूट एक बटे दो है, रूट एक बटे दो का मान आप निकाल लो, ये कितना हो जाएगा चार एक चार, एक पॉइंट चार एक चार। ये छोटे छोटे मान है, दसवीं क्लास में जब आपकी शंकु वाली और ये एरिया वाली प्रश्नावली रहती है, इससे डायरेक्ट आपको याद भी रहते हैं ये मान, तो डायरेक्ट याद भी रख सकते हैं छोटे मान पाँच तक के, तो ताकि क्वेश्चन जल्दी सोल्व हो जाए। और नहीं याद रख सकते तो अभी ऊपर जैसे वर्गमूल कराया था ना, उस तरह से आप निकाल के देख भी सकते हैं। तो दो की ये रूट दो था, यानी कि दो की घात एक बटे दो था, इसका मान कितना हो गया एक पॉइंट चार एक चार। और तीन की घात एक बटे तीन का मान कितना हो गया एक पॉइंट चार चार दो, ठीक है, एक पॉइंट चार चार दो। अब इसको सोल्व कर लो, देखो चार है, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं दो की घात दो, क्योंकि दो की घात दो का मतलब क्या होता है, चार ही होता है। आगे क्या है एक बटे चार, ये इससे कट जाएगा, कितना बचेगा दो की घात एक बटे दो। अब दो की घात एक बटे दो का मान तो वही है एक पॉइंट चार एक चार, मतलब ये संख्या और ये संख्या तो क्या आ गई, सेम ही आ गई। और देखो ये चार एक चार है और ये क्या है एक पॉइंट चार चार दो है, तो बड़ा कौन सा हो गया, ये वाला हो गया, ये कौन सा है तीन रूट तीन वाला, ठीक है। तो ये बी ऑप्शन जो आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो इस तरह से कर लिया हमने, बहुत ही ईजी था। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री आपका आ गया है, फोर्टी थ्री क्वेश्चन बड़ा है थोड़ा, तो मैं इस तरह से आपको शो कर पा रही हूँ, ठीक है, सबको दिख रहा है। चलो देखो इसमें आपको क्या करना है, यहाँ पे क्या पूछा है, एक परीक्षा में 80% छात्र अंग्रेजी में पास हुए हैं, गणित में पिचासी परसेंट पास हुए हैं और पिचहत्तर परसेंट दोनों में पास हुए हैं। अब देखो ये डबल बार गिने गए, डबल बार गिने गए ना, कुछ ऐसे हैं जो अंग्रेजी में पास हुए हैं और गणित में पास हुए हैं और उनको डबल बार गिन दिया गया। या तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, पहले अंग्रेजी और गणित अंग्रेजी और गणित दोनों की निकाल लेंगे एक साथ, अंग्रेजी प्लस गणित, तो दोनों के निकालोगे कितने हो जाएंगे, अस्सी प्लस पिचासी कितने हो गए, अस्सी प्लस पिचासी, अस्सी और पिचासी कितने हो गए, एक सौ पैंसठ हो गए ना, एक सौ पैंसठ। अब आपको क्या दिया है यहाँ पे, पिचहत्तर परसेंट दोनों में पास हुए हैं, तो हम ये डबल बार काउंट हुए हैं तो उसको एक ही बार रखो, तो ये पिचहत्तर इसमें से क्या कर दोगे, माइनस कर दोगे, कितना बचेगा आपके पास, नब्बे परसेंट। मतलब नब्बे परसेंट जो छात्र हैं वो क्या हुए हैं, अंग्रेजी और गणित में उत्तीर्ण हुए हैं। क्या हुए हैं, पास हुए हैं ये लोग, क्या हुए हैं, पास, ठीक है। अरे यार ये मिटो एक बार इसको, और हाँ पास हो गए, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। चलो अब नब्बे परसेंट पास हुए मतलब कितने परसेंट फेल हुए हैं, फेल कितने हो गए, दस परसेंट हो गए। आपको पता है कोई भी चीज़ होती है रिजल्ट होता है वो सौ परसेंट होता है। अब नब्बे परसेंट पास हो गए मतलब फेल कितने हो गए, दस परसेंट, तो दस परसेंट हमारे हिसाब से क्या हो गए, फेल हो गए। अब देखो आगे क्वेश्चन में ये क्या बोलता है, अगर चालीस परसेंट छात्र दोनों विषय में अनुत्तीर्ण है, अनुत्तीर्ण मतलब फेल है, तो कुल छात्रों की संख्या बताओ। हमने निकाली कितनी, दस परसेंट, और ये क्या कह रहा है, चालीस परसेंट। तो क्या करो, दस परसेंट को चालीस परसेंट के क्या रख दो, बराबर रख दो। दोनों बातें, हम भी हमारी बात पे कायम रहेंगे कि दस परसेंट है, ये भी अपनी बात पे कायम रहेगा कि चालीस परसेंट है, दोनों की लड़ाई नहीं हो, दोनों क्या रख दो, बराबर रख दो। रख दिए बराबर, कोई दिक्कत नहीं है। दस परसेंट बराबर चालीस परसेंट, मतलब ये मैं आपको याद करने की ट्रिक बता रही हूँ, जबकि हमेशा दस परसेंट बराबर चालीस परसेंट नहीं होता है। ये हम क्या प्रश्न के अकॉर्डिंग कर रहे हैं, ठीक है, प्रश्न के हिसाब से कर रहे हैं, प्रश्न के हिसाब से उत्तर निकालने के लिए कर रहे हैं बस, ठीक है। तो दस परसेंट ये कह रहा है कि इसके बराबर होगा, तब क्या एक परसेंट बराबर, एक परसेंट बराबर हो जाएगा चालीस बटे में दस, चालीस बटे में दस, ठीक है। अब तुमको क्या निकालना है, रिजल्ट जो होता है कुल छात्र, कुल छात्र तो सौ परसेंट होते हैं, कुल छात्र कितने होते हैं, सौ परसेंट। तो सौ निकालना है तुमको, किसके लिए निकालना है, सौ के लिए। तो चालीस बटे दस इंटू में सौ, ये आपके टोटल छात्र आ जाएंगे। ये इससे काट लोगे कितना उत्तर बच जाएगा, चार सौ। कितना उत्तर बच जाएगा, चार सौ। चार को सौ से गुणा कर लेना, कौन सी बड़ी बात है। तो ए ऑप्शन आपका राइट आ जाएगा। ए ऑप्शन क्या आ गया, राइट आ गया, चार सौ उत्तर, ठीक है। यहाँ पे ये आपका ए ऑप्शन लग गया, फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन हो गया, कौन सा, फोर्टी थ्री। अब है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, चौवालीस, ठीक है। इसमें दोनों लैंग्वेज में क्वेश्चन दिया हुआ है, आराम से देख पाएंगे।
तो देखो छः पॉइंट चार छः को आपको आंशिक रूप में लिखना है, यानी कि फ्रैक्शनल फॉर्म में लिखना है आपको, कुछ नहीं करना, इतना आसान क्वेश्चन कैसे दे दिया पता नहीं। तो ये है फ्रैक्शनल फॉर्म में लिखेंगे, आपको पता है दो संख्या के बाद में पॉइंट है, दो संख्या के बाद में पॉइंट है ना, तो बटे में कितने जीरो लगा देंगे, दो जीरो लगा देंगे। तो छः सौ छियालीस बटे सौ कितना हो गया, छः सौ छियालीस बटे सौ। ये जो क्वेश्चन है इसमें ऑप्शन जो है वो राइट नहीं दिए थे, तो आप क्या करोगे यहाँ पे ऑप्शन में करेक्शन कर लोगे, थोड़ा सा क्या कर लोगे ऑप्शन में करेक्शन। तो ये जो नौ है ना, इस नौ की मुंडी घुमा देना, क्या करोगे मुंडी घुमा देना, ये कितना हो जाएगा छः सौ छियालीस बटे सौ। समझ गए हैं सभी। अगर तीन संख्या के बाद में पॉइंट होता तो नीचे क्या लगा देते हज़ार, एक संख्या के बाद में पॉइंट होता तो नीचे क्या लगा देते दस। जितनी संख्या बाद में बिंदी उतनी ही बिंदी नीचे लगा दो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर हो गया। अब क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव पे चलेंगे। ये है फोर्टी फाइव आपके सामने आ गया यहाँ पे, ठीक है। अब क्या पूछा है इसमें, ये बटे वाली संख्या दी है, भिन्न दी हुई है। जब भिन्न वाला महत्तम समापवर्त्य आ जाए तो बहुत सारे लोग डर जाते हैं, डरना बिल्कुल भी नहीं है, सीधा सा फॉर्मूला है भाई, सीधा सा जो Full Syllabus वाली बुक है अपनी उसमें करवाया हुआ है बढ़िया तरीके से, तो निकाला करो बुक में क्वेश्चन, ठीक है। दो बटे तीन, आठ बटे नौ, चौंसठ बटे इक्यासी और दस बटे सत्ताईस का महत्तम समापवर्त्य निकालना है आपको, यानी एच सी एफ निकालना है। क्या निकालना है, एच सी एफ। अब एच सी एफ आपको पता है बहुत ही छोटी संख्या होती है, एल सी एम तो सबसे बड़ी हो जाती है और महत्तम समापवर्तक यानी कि एच सी एफ जो रहती है सबसे छोटी रहती है या फिर उससे भी छोटी हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे हम जब इसको सोल्व करेंगे तो यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि जितनी भी संख्याएं हैं उनका पहले एच सी एफ निकालने की ट्राई करते हैं। अब आपको पता है जब भी बट्टे वाली संख्या है यानी भिन्न वाली संख्या है उनका आपको एच सी एफ निकालना हो तब क्या होगा, एक फॉर्मूला लगेगा यहाँ पे, अंश का एच सी एफ, अंश का एच सी एफ बटे हर का एल सी एम। अंश मतलब ऊपर वाली जो है और हर मतलब जो नीचे वाली है, हर का एल सी एम, इस तरह से निकल पाएगा, ठीक है। इस तरह से एच सी एफ निकल पाएगा। तो अंश का एच सी एफ, ऊपर वाली संख्या देखो लिख दूँ क्या यहाँ पे या देख लोगे ऐसे ही, दो बटे तीन, आठ बटे नौ, चौंसठ बटे इक्यासी, दस बटे सत्ताईस, ये सारी संख्याएं हैं। ऊपर वाली संख्याओं में एच सी एफ यानी कि कौन सा कॉमन फैक्टर है, कॉमन फैक्टर देखना है, दो का डिवाइड जो सब में हो पाएगा, दो का पहाड़ा बोल के देख लो, ऐसे नहीं आए तो दो का पहाड़ा सब में जा रहा है, तो दो क्या हो जाएगा, अंश का एच सी एफ हो जाएगा, एच सी एफ छोटा से छोटा जिसका सब में डिवाइड जाता हो, ठीक है। और एल सी एम, एल सी एम देखोगे तो इन सभी का जो है इक्यासी के अंदर होता है, तो एल सी एम सबसे बड़ा रहता है, ठीक है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होता है, ये लोएस्ट कॉमन फैक्टर होता है, ठीक है।
तो इसमें क्या इक्यासी रहेगा, क्या रहेगा, इक्यासी रहेगा। तो यहाँ हम क्या लिख लेंगे, इक्यासी। तो उत्तर क्या आ गया, सीधा सीधा आ गया दो बटे इक्यासी। कुछ करना पड़ा, कुछ भी नहीं करना पड़ा। ये सूत्र तो सिर्फ आपको समझाने के लिए लिखा है, बाकी आपके मन में ये याद ही हो जाएगा कि सूत्र भी नहीं लिखना पड़ेगा आपको। सीधा ही देखोगे ऊपर क्या है भाई दो, नीचे का एलसीएम देखोगे क्या है भाई इक्यासी, तो दो बट्टे इक्यासी हो गया सीधा, कोई दिक्कत नहीं हुई। वैसे भी नीचे अगर बड़ी संख्या होगी तो वो टोटली छोटी संख्या हो जाएगी। जैसे जैसे कभी पढ़ा है, जैसे जैसे नीचे हर का मान बढ़ेगा, देखो पूरी संख्या की बात करें, एक बार देख ले मैं, चलो समझा देती हूँ थोड़ा सा और। अंश और हर, देखो जैसे जैसे नीचे वाला मान बढ़ेगा ना, ये बढ़ेगा तो पूरी जो ऑल संख्या है, ऑल संख्या है वो क्या होगी, कम होगी। ऑल संख्या है वो क्या होगी, कम होगी। हमें तो कम ही चाहिए था, एचसीएफ चाहिए था, तो सबसे बड़ी संख्या कौन थी, नीचे वाली इक्यासी थी, वो नीचे रख ली। अब टोटल जो संख्या होगी वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, यानी कि हमारा एचसीएफ हो जाएगी। तो इस तरह से भी बेसिक से भी याद रख सकते हो। बाकी आराम से मैंने आपको बता ही दिया कि दो बटे इक्यासी राइट आंसर है क्या, एक बार ऑप्शन चेक तो कर लो, इतना भी क्या कॉन्फिडेंस। तो बी ऑप्शन राइट हो गया, ठीक है। Next question, question number forty six, एक कार 108 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही है, उड़ रही है, ठीक है, तो 15 सेकंड में वह कितनी दूरी तय करेगी, ये आपको बताना है क्वेश्चन नंबर 46 में, ठीक है। पहले तो जल्दी से ये बताओ चाल का फॉर्मूला क्या होता है, चाल का सूत्र बताओ। चाल बराबर होता है दूरी बटे समय, क्या होता है, दूरी बटे समय। हम्म, तो सूत्र भी याद रखा करो, आगे जो साइंस आ, आती है साइंस में पूछे जाते हैं और मैथ्स में भी कई फॉर्मूलाज रहते हैं जिसमें पूछ लेते हैं, तो थोड़े बहुत सूत्र वगैरह याद होने चाहिए। अब देखो इसने क्या बोला है कि 108 किलोमीटर प्रति घंटा, मतलब एक घंटा में वो कितनी दूरी तय की, एक घंटा में, एक घंटा में कितनी दूरी तय की उसने, 108 किलोमीटर। कितनी, 108 किलोमीटर, ये के एम मतलब किलोमीटर है, ठीक है, ठीक है। अब ये तुमको क्या निकालना है, सेकंड में निकालना है ना, तो पहले इसको सेकंड में कर लो। एक सेकंड में कितनी दूरी तय करेगी, एक सेकंड में, तो 108। अब मिनट होता तो 60 का भाग दे देते, और सेकंड है तो 60 गुण साठ, साठ, साठ दो बार भाग दे देंगे, या तो आप 3600 का एक साथ ही दे सकते हो, या ऐसे ही सोच सकते हो मिनट में किया तो 60, फिर सेकंड में किया तो वापस 60, तो इस तरह से भी कर सकते हो, या एक साथ 3600 का दे सकते हो। मैं इसकी ट्रिक भी बताऊंगी आपको, पहले बेसिक से बता देती हूँ, उसके बाद में ट्रिक से एक सेकंड में हो जाएगा, एक सेकंड में, ठीक है। तो एक बार पहले मैं बेसिक से ही बता देती हूँ, कुछ स्टूडेंट कहते हैं कि बेसिक से ही बताया करो। तो 108 बटे साठ साठ, ये क्यों किया, सेकंड में बदला है मैंने, ठीक है। मिनट में बदलना होता तो ओनली 60, ये दूसरा 60 नहीं लिखते, ओनली 60 का भाग देते। तो ये एक सेकंड में तय की गई दूरी आ गई, ठीक है, आ गई, निकाल ली। अब आपको कितना पूछा है इसने, 15 सेकंड में तय की गई दूरी, क्या पूछा है, 15 सेकंड में, तो 15 सेकंड का निकालो, ये सेकंड है, 15 सेकंड का निकालोगे तो 108 बटे में क्या है, 60, साठ, ठीक है। ये एक सेकंड का इतना था तो पंद्रह का, तो पंद्रह से आप क्या कर दो यहाँ पे मल्टीप्लाई, पंद्रह से क्या कर दो यहाँ पे मल्टीप्लाई, पंद्रह का निकालना है आपको, कुछ नहीं करना, आप काट लेना है आराम से, काट लो। इसको काटेंगे हम तो कितना आ जाएगा आपके पास में, काट लो चलो, पंद्रह एक पंद्रह चौबीस पंद्रह तीन पंद्रह, पंद्रह चौके साठ, पंद्रह चौके साठ, इसको काट लो, दो से काट लो चाहे आराम से, दो पाँच दस, दो चौके आठ, दो तिया छः, इसको काट लिया, और आगे काट लो, दो से दोबारा कट जाएगा, दो दूनी चार, दो साते चौदह, इसको काटेंगे तो पंद्रह, अब तीन से कट जाएगा, तीन निम सत्ताईस और तीन पाँच पंद्रह, ठीक है। तो इस तरह से हमने इसको काट लिया और ये कितना ऊपर तो कितना बचा हमारे पास नौ, और नीचे क्या बचा पाँच गुणा चार, कितना आ गया नौ बट्टे पाँच चौके बीस। एकदम इजी काट के बताया है। कई बार बच्चे बोल देते हैं कि आप डायरेक्ट काट देते हो समझ में नहीं आता, दो तीन से काट के बताया है मैंने, इससे ज़्यादा अब क्या करूँ, ठीक है। इजीली काट के बताया है तो आप समझ लेना देख के इसको। अब देखो नौ बट्टे बीस आ गया, क्या आ गया नौ बट्टे बीस, ये आपका आ गया पंद्रह सेकंड में तय की गई दूरी। अब ये किलोमीटर में है साथियों, किस में है ये किलोमीटर में है। ऑप्शन देखो एक बार, ऑप्शन की तरफ तो देखो, निकाल तो लिया हमने, ऑप्शन की तरफ देखेंगे तो ऑप्शन में किलोमीटर में उत्तर नहीं दिया, उत्तर दिया इसने मीटर में। तो अब हम किलोमीटर वाले को किस में चेंज करेंगे, मीटर में कर लेंगे, दो मिनट लगेगी हमें तो, हम तो वैसे ही होशियार हैं, अभी कर लो। जब कोई भी संख्या दी गई हो किलोमीटर में और उसको मीटर में चेंज करना हो, आपको पता है एक किलोमीटर में मीटर कितने होते हैं, हज़ार, तो हज़ार से सीधा गुणा कर दो। क्या जोर आया हमें, कोई जोर नहीं आया, हज़ार से गुणा कर दिया, कर दो इसको, कितना आ जाएगा बीस पंजू सौ और एक जीरो पचास, पचास को नौ से गुणा कर देंगे कितना आ जाएगा, पचास को नौ से गुणा करेंगे नौ पाँच पैंतालीस यानी चार सौ पचास, चार सौ पचास मीटर, चार सौ पचास मीटर, यानी कि वो जो कार है वो पंद्रह सेकंड में चार सौ पचास मीटर की दूरी तय कर लेती है, पंद्रह सेकंड में चार सौ पचास मीटर की दूरी तय कर लेती है। अब कई बच्चे हैं वो इतना गुणा भाग बड़ा नहीं कर पाते हैं, तो उनके लिए मैं एक फॉर्मूला बना रही हूँ और, और वो फॉर्मूला काफ़ी सारे लोग यूज़ करते हैं और बहुत ही ईजी है, वो मैं यहाँ पे बता देती हूँ। जब भी आपको किलोमीटर प्रति घंटा में कोई चीज़ दी हो, किलोमीटर प्रति घंटा में, किसमें, यहाँ पे लिख देती हूँ मैं, किलोमीटर प्रति घंटा में दी हो और उसको मीटर प्रति सेकंड में, मीटर प्रति सेकंड में आपको निकालना हो तो क्या करना है, कुछ नहीं करना, आंख बंद करके एक काम करो, जो संख्या है, क्या है, जो संख्या है, क्या है ये एक सौ आठ है, एक सौ आठ को गुणा कर दो पाँच बट्टे अठारह से, ठीक है, पाँच बट्टे अठारह से सीधा उत्तर आ जाएगा, कुछ भी नहीं करना, सीधा उत्तर आ जाएगा। इसको काट लो, इससे कितना आ जाएगा यहाँ पे, इसको एक सौ आठ लिखो, क्या लिखो इसको एक सौ आठ लिखो, सीधा काट सकते हैं, सीधा नहीं काटे तो दो से काटो, आराम से दो से काट लो, कोई जल्दी नहीं है। दो से काटोगे तो दो उन्नीस में अठारह, इसको काटो दो पाँच दस, दो चौके आठ। अब नौ का पहाड़ा तो आता है, नौ एक नौ अठारह सत्ताईस, नौ छत्तीस नौ पैंतालीस, नौ चौवन, नौ छिके चौवन, नौ छिके चौवन, छः आ गया। अब छः और पाँच, छः और पाँच, छः पाँच तीस, कितना आ गया? छः पाँच तीस, कितना आ गया? तीस। अब आपको कितना निकालना है? पंद्रह सेकंड का निकालना है। किसका निकालना है? पंद्रह सेकंड का। तो तीस को गुणा कर दो पंद्रह से, तीस को पंद्रह से गुणा करोगे कितना आ गया? पंद्रह तीन पैंतालीस और एक जीरो, चार सौ पचास। कितना आ गया? चार सौ पचास। तो ये चार सौ पचास जो है आपका उत्तर आ गया, वो चार सौ पचास मीटर की दूरी तय करेगी। तो सी उत्तर आपका क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। सी उत्तर क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आ चुका है फोर्टी सेवन, होने वाले हैं अब तो। चलो आ, सबको दिख रहा है कि एक बार? हम्म, किसी राशि पर प्रतिवर्ष, एक मिनट, किसी राशि पर प्रतिवर्ष आठ परसेंट ब्याज की दर छः साल के बाद उस राशि का आधा है, तो वह राशि क्या होगी ये आपको बताना है यहाँ पे। ठीक है, क्वेश्चन यहाँ पे सामने है। तो इसमें मूलधन एक्स मान लेते हैं, मूलधन एक्स मान सकते हैं, और दर दी हुई है आठ परसेंट, समय दिया हुआ है छः साल, लेकिन और कुछ चीज़ यहाँ पे आपको दी नहीं है आगे क्वेश्चन करने के लिए। आगे कैसे करोगे क्वेश्चन? ऑप्शन देखो एक बार। हाँ, तो ऑप्शन मिल रहा है ना, ये अपर्याप्त जानकारी, डाटा, डाटा जो है पूरा नहीं दिया आपको, डाटा पूरा नहीं दिया तो ये डी ऑप्शन राइट कर दो। ये क्वेश्चन हम सोल्व नहीं कर पा रहे, क्यों नहीं कर पा रहे? क्योंकि यहाँ पे एक चीज़ और देनी चाहिए थी, वो चीज़ दी नहीं, तो अब कैसे करें आगे, नहीं कर पाएंगे। तो इसको क्या कर दो, डी नंबर ऑप्शन कर दो कि जानकारी अपर्याप्त है, भाई थोड़ा तो कुछ और देता कि हम कर पाते। चलो, तो इस तरह के क्वेश्चन भी आ सकते हैं, इनको भी आपको ध्यान में रखना है अच्छे से। ठीक है, फोर्टी एट नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे आपका। अगर एक वृत्त की त्रिज्या में पिचहत्तर परसेंट की वृद्धि होती है, वृत्त क्या होता है? ये आपका वृत्त सर्किल, ठीक है। वृत्त की त्रिज्या में, त्रिज्या क्या होती है? केंद्र, ये क्या होता है? वृत्त का केंद्र, केंद्र से परिधि पे किसी बिंदु को मिलाने वाली जो रेखा है वो रेखा क्या होती है? वृत्त होती है। चलो अच्छे से वृत्त बना देते हैं एक बार, ये अच्छे से वृत्त बना दिया, ठीक है। अब वृत्त में क्या है, इस बिंदु से इसको मिलाने वाली जो रेखा है वो क्या कहलाती है? आपकी त्रिज्या कहलाती है। अब ये क्या कह रहा है कि त्रिज्या में वृद्धि हो रही है, त्रिज्या में पिचहत्तर परसेंट की वृद्धि हो रही है, तो बताओ कि इसकी परिधि में कितनी वृद्धि होगी। परिधि क्या है? ये पूरा जो एरिया है ना, यहाँ से एक चक्कर निकाल के भागाओ, ये क्या कहलाती है? परिधि, ठीक है, पैरामीटर जो होता है। परिधि का सूत्र होता है वृत्त का two pi R, two pi R. इसमें आर क्या एक ही बार आ रहा है ना, कितनी बार आ रहा है? एक ही बार। तो त्रिज्या में पिचहत्तर परसेंट की वृद्धि हो रही है तो जो परिधि है उसमें भी कितने परसेंट की वृद्धि होगी, पिचहत्तर परसेंट की वृद्धि होगी। सीधा साफ साफ दिख रहा है, ये तो कुछ करना ही नहीं पड़ा क्योंकि आर एक ही बार है, जितनी त्रिज्या बढ़ेगी उतनी ही परिधि भी क्या होगी, बढ़ जाएगी। तो पिचहत्तर परसेंट की वृद्धि त्रिज्या में हुई तो परिधि में भी पिचहत्तर परसेंट की वृद्धि हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी क्या हो जाएगा आपका, राइट हो जाएगा सी, ठीक है, सी पिचहत्तर परसेंट। कर लिया, कुछ नहीं करना पड़ा इसमें। चलो forty nine, question number forty nine, sine cos वाली ट्रिग्नोमेट्री मेरी फेवरेट है मैथ्स के अंदर, जल्दी से कर लेंगे अभी। देखो साइन थीटा बटे कोस थीटा, ये बटा है, ठीक है, लिखूं क्या, साइन थीटा बटे कोस थीटा बराबर क्या, एक है। तो थीटा का मान क्या करना है, ज्ञात करना है, कुछ नहीं करना इस सवाल में। तो आपको पता है ना साइन कोस का मान कितना होता है। अब देखो साइन और कोस की वो नहीं पड़ी क्या टेबल, एक दिन टेबल करवा दूंगी मैं, जिसको याद नहीं हो टेबल करवा दूंगी। तो अगर मान देखिए तो जीरो डिग्री, तीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री, मुझे तो वही याद है, तब मैंने फटाफट लिख लिए, अब तुमको याद है या नहीं है, टेबल करवा दूंगी मैं एक दिन, फटाफट याद हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो जीरो डिग्री, तीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री, साठ डिग्री, नब्बे डिग्री, इस तरह से मान होते हैं। पहले हम साइन की बात कर रहे हैं, फिर कोस की बात करेंगे। तो साइन जीरो का मान जीरो से स्टार्ट, जीरो से शुरू होता है, जीरो, एक बटे दो, एक बटे अंडर रूट दो, फिर अंडर रूट तीन बटे दो, और नब्बे का मान होता है एक। ये साइन का मान हो गया। इसके बाद में कोस का मान आता है, कोस का मान, कोस का कुछ भी नहीं करना, साइन का याद है ना, तो इसकी पूंछड़ी उठाओ यहाँ से और इसको यहाँ ले जाओ। अब एक है ना, एक को आगे ले जाओ, उल्टा कर दो, एक अंडर रूट तीन बटे दो, एक बटे रूट दो, उल्टा कर दिया, कुछ नहीं किया, उल्टा कर दिया, ठीक है। जीरो, ये एक है, इसको यहाँ से पकड़ के इधर ले आए तो ये पूरी लाइन उल्टी आ जाएगी, ठीक है, साइन वाली। तो ये साइन कोस के मान हो गए। अब देखो साफ साफ दिख रहा है ये पैंतालीस डिग्री वाले मान, इन्होंने ही कहानी रची है। तो पैंतालीस डिग्री वाले मान है ना, तो यहाँ थीटा की जगह पैंतालीस वाले मान रखो, तो मान रखोगे कितना हो जाएगा, साइन यहाँ पे लिख लो, साइन पैंतालीस बटे कोस पैंतालीस, ठीक है। तो साइन पैंतालीस का मान भी एक बटे रूट दो, कोस पैंतालीस का मान भी, अरे यार क्या लिख दिया मैंने ये, जल्दी से इसको मिटाओ, और ये एक बटे रूट दो, ए, अब रूट दो से रूट दो कट गया, और कितना आ गया ये एक, एक आ गया, एक ही निकालना था, मतलब थीटा हमने कितना लिया पैंतालीस, थीटा कितना लिया पैंतालीस, थीटा मतलब कोण होता है, ये क्या होता है कोण। तो पैंतालीस डिग्री यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा। पैंतालीस ऑप्शन में क्या, एक बार चेक करो, जल्दी चेक करो, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। Next question, question number fifty, fifty रहता है, ये आ गया आपका फिफ्टी, ठीक है। इसमें एक गोलार्ध का घुमाव सतह क्षेत्र है, ये आपको बताना है। बनाने की ट्राई करें क्या, गोलार्ध आधा गोला, गोलार्ध मतलब आधा गोला किस तरह से बनेगा, ये इस तरह का होता है गोलार्ध, आधा गोला। ये सही नहीं बना पा रहा है मेरा पेन, सही नहीं बना पा रहा है तू, ठीक है। इसको हम क्या करते हैं, डिलीट कर देते हैं और पेन से बना लेते हैं डायरेक्ट इस तरह से, ठीक है।
अब समझ गए, आधा गोला मान लो, गोलार्ध का मतलब। अब क्या पूछा है, इसकी घुमावदार सतह का क्षेत्र पूछा, ओनली ये वाला, ओनली ये वाला पूछा है, ये नहीं पूछा, ओ, ये वाला नहीं पूछा है, ये वाला नहीं पूछा है। कौन सा पूछा है, मैं एक बार मार्क कर देती हूँ अलग पेन से। देखो ये वाला पूछा है, ओनली कौन सा पूछा है, ये वाला, ठीक है। पूरा जो गोला होता है, पूरे गोले का क्षेत्रफल होता है फोर पाई आर स्क्वायर. क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. आधे का कितना हो जाएगा, टू पाई आर स्क्वायर. कोई भी नई कहानी नहीं है, हो गया। तो यहाँ पे कौन सा उत्तर सही लग जाएगा, बी नंबर ऑप्शन है ना, बी ऑप्शन राइट लग जाएगा, ठीक है। टू पाई आर स्क्वायर, ये आधे गोले का घुमावदार सतह का क्षेत्रफल हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे पचास क्वेश्चन हो चुके हैं आपके पीछे, ये ओरिजिनल पेपर रहा था आर्मी का, ये हमने सारे क्वेश्चन स्टेप बाय स्टेप बिल्कुल बेसिक फॉर्मूले से कर लिए हैं। अगर क्लास पसंद आई है तो आप बताएं, मैं आगे भी इस तरह के पेपर आपके लिए पूरा लेके आऊँ, और बाकी टॉपिक वाइज क्लासेस तो आप देखते ही रहना। और हाँ, अपनी जो फौज है अपने यूट्यूब चैनल की, उस फौज को भी और बढ़ाना है। सारा जो दारमदार है आपके ही कंधों पर है, तो साथियों ट्राई करें कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर हो, अपने साथियों को जोड़ें। इतना तो हम में कॉन्फिडेंस है ही कि एक साथी हमारा पंद्रह बीस और स्टूडेंट लेके आ सकता है, तो और स्टूडेंट्स को भी जोड़िए ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले। एक बार जय हिंद बोल दें, क्लास को समाप्त करें फिर। जय हिंद। अब बताएं भी कि कितने क्वेश्चन सही हुए हैं, ईमानदारी के साथ बताएं, कमेंट करें, ठीक है। जय हिंद साथियों।